पेश है सवराज 855 नई लुक नई शो के साथ वीडियो में हम आपको सवराज 855 फोर विल ड्राइब ट्रैक्टर के बारे में पूरा रिव्यू जानकारी देने वाले हैं ट्रैक्टर के अंदर आपको 3 slander 3478 CC का 50 HP की कैटेगरी के अंदर ये दमदार इंजन मिलने वाला है फ्रन्ट एक्सल की बात करें तो इस ट्रैक्टर के अंदर आपको plenty drive फ्रन्ट एक्सल मिलने वाला heavy duty जिसमें आपको 9524 के बड़े साइज फ्रन्ट के मिलने वाले हैं सबसे पहले फ्रन्ट लूप की बात करें तो इसमें आपको horizon lamp के साथ सवराज का logo लगा हुआ मिलने वाला है ट्रैक्टर का जो bonnet आपको इसमें मिलेगा single piece bonnet single hydraulic jack के दवारा automatic open होने वाला इसमें आपको single piece bonnet मिलने वाला है बड़ा radiator इसमें आपको मिलेगा power steering के लिए इसमें आपको अलग से oil मिलने वाला है तीन slender के अंदर आपको ये ट्रैक्टर मिलेगा जिसके अंदर 2478 CC का powerful दमदार 2000 engine rated RPM वाला engine मिलने वाला है इंजन के cooling की बात करें तो इसमें आपको तेल वाला air cleaner मिलेगा और oil water cooling system इस ट्रैक्टर के अंदर आपको मिलने वाला है ट्रैक्टर के अंदर आपको 3 stage oil bath type का मिलने वाला है जिसके अंदर आपको 3 layer मिलती है जिसमें आपको एक dry filter उसके बीच में जाली और उसके नीचे ही नीचे oil का tank बना हुआ होता है ट्रेक्टर के अंदर आपको alternator देखने को मिलने वाला है ट्रेक्टर के hydraulic और power steering का इसमें आपको अलग-अलग pump दिया गया है exhaust manifold को जाली के दुवारा बहुत अच्छे तरीके से cover किया गया है ट्रेक्टर के उपर आपको reverse PTO का logo मिलेगा यानि कि इस ट्रेक्टर के अंदर आपको reverse PTO मिलने वाला है four wheel drive multi independent कलच इस ट्रेक्टर में आपको मिलेगा जी हाँ ट्रेक्टर के अंदर आपको PTO के लिए अलग से कलच दिया गया है ट्रेक्टर के अंदर आपको 205 newton meter torque वाला engine इसमें आपको मिलेगा water separator वी इस ट्रेक्टर के अंदर आपको लगा हुआ मिलेगा single step platform इसके अंदर आपको मिलेगा यानि कि थोड़ा सा उबड़ खाबड प्लेटफोर्म इसमें आपको मिलने वाला है सवराज ट्रेक्टर के अंदर steering wheel के बाद करें तो इसमें आपको compact यानि की छोटे size का steering wheel मिलने वाला है combination switch आप देख सकते हैं ट्रेक्टर के जो pedal दिये गए हैं वो पहले से काफी easy operate होने वाले pedal आपको मिलने वाले है push type के pedal आपको मिलेगे tractor के brake की बात करें तो पूरा तेल में डूबे हुए brake इसमें आपको मिलने वाले हैं यह है असली feature low medium high यानि की इस tractor के अंदर आपको बारां forward और तीन reverse यानि की 15 speed इस tractor के अंदर मिलने वाले हैं जिससे आप अपने फिल्ड का काम पहले से जादा जल्दी और बहतर तरीके से कर सकते हैं PTO चलते समय या चलाते समय किसी तरह की कोई SUV ना हो इसके लिए आपको single lever PTO मिलने वाला है और साथ ही इसमें आपको four wheel और two wheel drive का lever ही independent college के बिलकुल साफ्थ दिया गया है ट्रेक्टर के hydraulic की बात करें तो इस 50 HP की श्रेनी के ट्रेक्टर के अंदर आपको 2000 kg की heavy duty lift capacity मिलने वाली है adjustable driver seat इसमें आपको मिलेगी 6 साल याने की 6000 घंटे दोनों में से कोई भी पहले हो आपको 6 साल की warranty मिलने वाली है पीछे के टायरिस में आपको 1629 काफी बड़े साइज के मिलने वाले है क्वालिटी की बात तो हम यहां करने वाले ही नहीं है क्योंकि सवराज की क्वालिटी के बारे में तो आप पहले से ही जानते हैं पीछे के टायरिस में आपको 1629 फेंडर और इंडिकेटर भी पहले से काफी चेंज कर दिये गए है फ्लो लेंप भी चेंज कर दिया गया है ट्रेक्टर के अंदर आपको डवल अड़ेस्टेवल जेक मिलने वाला है जी हाँ और एक कमपनी डवल अड़ेस्टेवल जेक दे रही है तो सवराज गयो नहीं ट्रेक्टर के अंदर आपको इजी हिच पॉइंट दिया गया है यानि कि आप एक सिंगल ओपरेटर इस ट्रेक्टर के साथ कोई भी इंपलिमेंट आसानी से जोड सकता है डवल डिस्टिउटर के अंदर आपको ये ट्रेक्टर मिलने वाला है साथ में इसमें आपको पीछे की साइड टूल बोक्स दिया गया है ट्रेक्टर के जो फोर विल ड्राइव की प्रोपेलर शापट है इसमें आप देख सकते हैं काफ़े अच्छे तरीके से कवर की गई है ताकि फिल्ड में चलते समय इसके साथ किसी तरह का भी कोई गास फूस इसके साथ ना लग जाए छे साल की वारंटी का लोगो इसमें आपको मिलने वाला है आपकी सेवा में हाजिर सवराज 855 फोर विल ड्राइव नए लुक नए अंदाज के साथ आपको मिलने वाला है तो जी हाँ अगर आप सूपर सीडर या तूडी वाली मशीन के लिए ट्रेक्टर लेना चाते हैं तो सवराज ट्रेक्टर पहले से काफी कॉंपैक्ट और सूफिशेंट आपके लिए बनाया गया है ताकि इस सीजन के अंदर आपको ये ट्रेक्टर किसी तरह की भी कोई रुकावर नहीं आने वाली है वीडियो अच्छे लगे तो लाइक आइक